अब आप आज हम साइंस का लेवेंच चैप्टर जिसका नाम है रिफ्लेक्शन और फ्लाइट इसके हम कुशन इसके करेंगे लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नहें हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो बेल आइकोन को प्रेस करो ठाकि आपको मेरे नए वीडियो बिले इससे पहले मैंने बाकी चैप्टर जे दिया अगर आप नहीं देखो देख लो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियो मिल जाएंगे तो चलो भी स्टार्ट करते देखते है क्या है यह ऐसमें देखो इसको आपको एंसर लिखना के यह दखो आपको यह स्क्रिम पर दिख रहा है यह इसका ऐंसोर है यह लिखना आपको तो देखो इसमें जो आपको लिखना है अंसर Tov A ul – यह लिखना है फिलार्च लाइट 104 ठीक है तुछलो भी सी पे चलते हैं सी पे क्या है वाई आर कॉंक्यों मिर्स उस्ट इन सोलार डिवाइजेज तो दोखो इसका यह एंसर है ठीक है डी देखो क्या है वाई और दे मिर्स फिटेड ऑन दा आउटसाइड ऑफ आउटसाइड ऑफ कास कॉंवेक्स तो इसमें देखो आपको यह लिखना है आगे क्या देखो यह क्या वाई डज ऑप्तेनिंग दाइमेज ओफ दी संट ऑन पेपर विद दे हल्प आफ कॉंक्यों मिर्र बूंस द पेपर तो इसमें देखो आपको यह लिखना है आगे देखो F में क्या आपको If a spherical mirror breaks What type of mirrors are the individual pieces तो इसमें देखो आपको यह answer लिखना है ठीक है तो चलो भी आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुए आगे आपको second में क्या है What sign conventions are used for reflection from a spherical mirror इसमें देखो आपको यह लिखना है answer तो देखो आपको 122 पे जो दिया है उसको refer करके लिखना है इसमें देखो क्या क्या है between pole and focus at the focus, between the focus at the center of the curvature beyond the center of the curvature at a very large distance तो देखो एक एक answer में आपको दिखाता हूँ देखो यह जो है आपको between the pole ऐसे करके first, second, third, fourth, fifth, sixth एक एक करके आपको answer सामने आएंगे आप post करके लिखने रहां तो चलो भी आगे देखते हैं आगे क्या है यहाँ पर देखो आपको क्या दिया हूँ है fourth में क्या आपको which type of mirrors are used in the following पहले क्या आपको periscope तो इसमें देखो आपको flood lights, shaving mirrors, kaleidoscope, street lights, headlamps of a car तो देखो इसका answer है ठीक है तो चलो भी आगे देखते हैं solve the following examples एक है an object of height 7 cm is kept at a distance of 25 cm in front of a concave mirror the focal length of the mirror is 15 cm at what distance from the mirror should a screen be kept as to get a clear image what will be the size and nature of the image तो इसका देखो यह answer रहेगा यह solution है इसका ठीक है B क्या है देखो a convex mirror has a focal length of 18 cm the image of an object kept in front of the mirror is half the height of the object what is the distance of the object from the mirror तो इसमें देखो आपको यह solution लिखना है जो आपको यह screen पर दिख रहा है ओके देखो अभी आपको C में क्या है a 10 cm long stick is kept in front of a concave mirror having focal length of 10 cm in such a way that the end of the stick closest to the pole is at a distance of 20 cm what will be the length of the image तो इसमें देखो यह answer आपको लिखना है यह solution है इसका तो इसमें देखो आपको लिखना answer देखो यह screen पर क्या है the center of curvature and the radius of curvature will be common to the three mirrors while the pole and the principal axis will not be common तो यहां पर हमारा chapter complete हो गया है अब यह अगले वीडियो में आपको next chapter दूँगा तो आप चैनल को subscribe करके रखो ताकि आपको वो वीडियो भी मिले अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगो तो इस वीडियो को like करो share करो and channel को subscribe करो thank you नगर दूब करूई करो